Hey hello everybody, welcome back with a new video. मैं अरविंद सिंह एक बार फिर से आप सबका स्वागत करता हूं हम सबके यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है Technical Avi. गाइस, थंबनेल और टाइटल देख के आप समझ गए होंगे आज हम डिस्कस करने वाले हैं दी एडवांस्ड strategy जिसे आप यूज कर सकते हैं फिक्स टाइम trading के लिए। जी हाँ, तो strategy को शुरू करने से पहले मैं आपको दिखा देता हूँ कुछ रिजल्ट्स। तो काफ़ी दिनों से मैं ये strategy यूज़ कर रहा हूँ और काफ़ी इंप्रेसिव रिजल्ट्स मुझे मिले। और जैसा कि आपको पता है हमारे चैनल पे बिना रिसर्च के कोई भी कंटेंट आप लोगों तक नहीं पहुँचाया जाता है। अगर मुझे लगता है आप लोगों तक पहुँचना चाहिए, कंटेंट अच्छा है, तो ही मैं आप लोगों तक वो चीज़ पहुँचाता हूँ, क्योंकि स्ट्रेटजीज काफ़ी सारी टेस्टेड होती रहती है, लेकिन सारी स्ट्रेटजीज आप लोगों तक पहुंचाने लायक नहीं होती है। strategy काफ़ी अच्छी है, वीडियो लास्ट तक जरूर देखना। सबसे पहले मैं थंबनेल को जस्टिफाई कर देता हूं। जैसा कि मैंने आपको कहा 80% रिजल्ट्स मुझे यहां से मिल रहे हैं। तो यहां पे आप मेरी trading हिस्ट्री में देख सकते हैं काफ़ी सारी ट्रेड्स मैंने ली हैं strategy को यूज़ करके और ओवरऑल रिजल्ट्स भी आपको बताने वाला हूं। इससे पहले भी मैंने बहुत सारी ट्रेड ली हैं, लेकिन strategy मिक्सअप होती रहती है ना, कोई और strategy बीच में टेस्ट करता हूं तो वो रिजल्ट्स नीचे है। लेकिन अभी फिलहाल रिसेंट रिजल्ट्स की मैं बात करता हूं तो यहां से मैंने इस strategy से ट्रेड लेना स्टार्ट किया था गोल्ड से 26 अगस्त को। तो गोल्ड से मैंने ट्रेड लेना स्टार्ट किया और यहां से आप काउंट करना स्टार्ट कर दीजिए कितने लॉसेस मुझे फेस करने पड़े। तो मुझे टोटल लॉसेस जो है वो फेस करने पड़े दो, यानी कि ओवरऑल मैं देखूँ तो 10 में से दो लॉसेस यहाँ पे फेस करने पड़ते हैं, वो भी कई बार जब मार्केट जो है काफ़ी ज़्यादा फ्लक्चुएशंस पे होता है। तो तो ओवरऑल यहाँ पे मुझे 80% का रिजल्ट मिला है जो कि काफ़ी अच्छा है। और अब मैं आपको बताने वाला हूँ किस तरीके से आप strategy को अप्लाई कर सकते हो अपने ग्राफ के ऊपर, और बिल्कुल निश्चिंत रहिए ये जो strategy है आप अपने मोबाइल में भी यूज़ कर सकते हो। ऐसा नहीं है कि मैं अगर आपको लैपटॉप पे दिखा रहा हूँ या डेस्कटॉप पे दिखा रहा हूँ या वेब वर्जन पे दिखा रहा हूँ तो ऐसा आप मोबाइल में नहीं कर सकते, क्योंकि majority users mobile phone use करते हैं, तो उनके लिए भी strategy है, आप मोबाइल में भी अप्लाई कर सकते हैं, निश्चिंत रहिए। तो ये सारी strategy जो अप्लाइड है इनको मैं कट कर देता हूँ सबसे पहले, और बिगिनिंग से बताऊंगा कि किस तरीके से आप इसे अप्लाई कर सकते हो, कॉन्फर्मेशन कैसे ले सकते हो strategy की हेल्प से, ये भी मैं बताने वाला हूँ। लास्ट तक ज़रूर देखना, strategy बहुत काम की है, यूज़ करना strategy को। अगर आपको बेनिफिट्स मिलते हैं तो लाइक कॉमेंट एंड शेयर ज़रूर कर देना अगर आपको ये strategy से फ़ायदा होता है तो। तो सबसे पहले मैं जाऊंगा इंडिकेटर्स वाले सेक्शन पे, यहाँ पे मुझे अप्लाई करना है, देखेंगे यहाँ पे मैं नीचे जाऊंगा, नीचे जाके मुझे अप्लाई करना है MACD। MACD मुझे अप्लाई कर दिया मैंने, ठीक है। उसके बाद मैं अप्लाई करूंगा यहाँ पे एलिगेटर। जैसे मुझे एलिगेटर मिलता है, एलिगेटर ओके। तो यहाँ पे मैंने दो अभी अप्लाई कर दी है इंडिकेटर, जिसका एक का नाम है एलिगेटर और दूसरा का नाम है MACD। अब आ, देखने वाली बात यहाँ पे ये है कि यहाँ पे इनकी डिफ़ॉल्ट वैल्यू क्या है, 12, 26 एंड 9, और एलिगेटर की डिफ़ॉल्ट वैल्यू है 13, 8 एंड 5। तो यहाँ पे आपको कोई भी चेंजेस नहीं करने हैं। MACD and एलिगेटर को आपको बाय डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स पे रखना है। सबसे पहली बात तो ये हो गई। अब जो कंफर्मेशन देगा हमें, यानी सबसे इंपॉर्टेंट बात या सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो हमें यहाँ पे कंफर्मेशन देने वाला है वो देगा आरएसआई।
तो अब मैं क्या करूंगा ना, आरएसआई को अप्लाई कर देता हूं और वहां पे हमें कस्टमाइज्ड वैल्यू की जरूरत पड़ेगी। सो गाइस, यहाँ पे आरएसआई इंडिकेटर अप्लाइड है, पेंसिल का जो निशान है सामने वो आप देख पा रहे हैं, इस पे आपको क्लिक करना है और इसका जो टाइम पीरियड है इसको 30 कर देना है। ओके, ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है क्योंकि हमें जो सबसे ज़्यादा कंफर्मेशन मिलेगी वो इसी एक स्टेप से मिलने वाली है। तो ये चीज़ आपको बिल्कुल भी नहीं भूलनी है। और बाकी जो अगर आपको कलर है, इसका कलर चेंज करना है तो आप कर सकते हैं, वो आप अपने सुटेबल के हिसाब से कर सकते हैं, मतलब जैसा आप कंफर्टेबल फील करें। ओके, उसके बाद आप देखेंगे तीनों के तीनों इंडिकेटर अप्लाइड हो चुके हैं, एलिगेटर, MACD एंड RSI। अब कॉन्फर्मेशन की बात करते हैं तो किस तरीके से आप यहां से कॉन्फर्मेशन ले सकते हो। सो बाय कॉन्फर्मेशन के लिए गाइज हमें क्या करना है, हमें देखना है एलिगेटर को। एलिगेटर की आप तीन ट्रेंड लाइन देख पा रहे हैं, इसके ऊपर आप एक कैंडल देख पा रहे हैं ग्रीन कलर की, यानी बुलिश कैंडल। इसकी ओपनिंग एंड क्लोजिंग दोनों की दोनों एलिगेटर के तीनों ट्रेंड लाइन के ऊपर होना चाहिए। मतलब सिंपल और आसान भाषा में आपको समझाता हूं, ये जो ग्रीन कलर की कैंडल है ये एलिगेटर की कैंडल, एलिगेटर की जो ट्रेंड लाइन है उनसे ऊपर क्लोज होनी चाहिए और ऊपर ही ओपन होनी चाहिए। तो पहली कंफर्मेशन हमें मिलेगी एलिगेटर से। दूसरी कंफर्मेशन हमें चाहिए MACD से। तो यहां पे आप MACD की जीरो लाइन देख पा रहे हैं, तो जीरो लाइन पे यहाँ पे आप देखो हिस्टोग्राम देख पा रहे हैं। तो ये जो हिस्टोग्राम है ये ऊपर की तरफ बनना चाहिए, जैसा कि आप ये देख पा रहे हैं छोटी सी ब्लू कलर की एक लाइन है, ये जो लाइंस हैं ये ऊपर की तरफ बननी चाहिए। अगर आपको स्ट्रॉन्ग कंफर्मेशन चाहिए तो हमें तीनों का कॉम्बिनेशन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, RSI plus MACD plus alligator. ठीक है, तो हमें पहला कॉन्फर्मेशन मिलता है कि ओपनिंग एंड क्लोजिंग एलिगेटर से ऊपर होना चाहिए। सेकंड कॉन्फर्मेशन MACD का जो ब्लू कलर का ट्रेंड लाइन है, ब्लू कलर का हिस्टोग्राम है, ये ऊपर की तरफ होना चाहिए। देखेंगे यहाँ पे नीचे की तरफ है जो कि सेल कॉन्फर्मेशन के लिए है, इस पे हमें ध्यान नहीं देना है, ऊपर की तरफ होना चाहिए हिस्टोग्राम। उसके बाद तीसरा हमें कॉन्फर्मेशन चाहिए RSI की तरफ से, जिसका टाइम पीरियड हमने 30 सेट किया था, यानी कि कस्टमाइज्ड है। तो यहां पे आप देखेंगे RSI का एक लेवल है 50, 30 एंड 70। तो मिडिल जो लेवल है 50, उसके ऊपर आपकी ये ट्रेंड लाइन होनी चाहिए जो कि ब्लू कलर की है। ठीक है, तो मतलब सिंपल सी बात है, अगर आपको बाय कॉन्फर्मेशन चाहिए, बाय सिग्नल चाहिए, तो फर्स्ट ऑफ ऑल एक बार मैं दोबारा रिपीट कर देता हूं क्योंकि थोड़ा सा डिफिकल्ट पड़ेगा ये समझने के लिए, लेकिन जो वीडियो को स्किप बिल्कुल मत करना क्योंकि ये समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, कॉन्फर्मेशन ज़रूरी है। और दूसरी चीज़, ये जो इंडिकेटर्स हैं, ये जो कॉम्बिनेशन है इंडिकेटर्स का, काफ़ी अच्छा वर्क कर रहा है फिलहाल के टाइम पे। अगर आपके पास थोड़ा सा पेशेंस है तो अच्छे से आप यहाँ से सिग्नल्स ले सकते हो। क्यों? क्योंकि एकदम से आपको यहाँ से सिग्नल्स नहीं मिलेंगे, थोड़ा वेट करना पड़ेगा ऑफकोर्स, लेकिन कॉन्फर्मेशन अच्छा मिलता है यहाँ से। तो first confirmation alligator opening and closing candle की ऊपर होनी चाहिए। सेकंड कॉन्फर्मेशन, ये जो हिस्टोग्राम है ये ऊपर की तरफ होने चाहिए। थर्ड कॉन्फर्मेशन, RSI का जो 50 लेवल है इसके ऊपर ये ब्लू कलर की ट्रेंड लाइन होनी चाहिए, जैसा कि आप यहां पे देख पा रहे हैं।
अगर ये तीनों कॉन्फर्मेशन आपको मिल जाती है तो आपको क्या करना है, फाइव मिनट्स की ट्रेड लेनी है। तो मैं थोड़ा और आपको समझाने की कोशिश करता हूं कि अगर आप यहां पे ट्रेड लेते हैं तो अगर आपका कैंडल का एक्सपायरी टाइम एक मिनट का है तो आपको जो ट्रेड लेनी है वो नेक्स्ट फाइव कैंडल्स के लिए पाँच मिनट की ट्रेड लेनी है। और अगर आपके ग्राफ का टाइम फ्रेम एक मिनट या उससे ज़्यादा है, आपका टाइम फ्रेम ग्राफ का सपोज कीजिए कि एक घंटा है, तो आपको जो ट्रेड लेनी है वो नेक्स्ट फाइव आवर्स के लिए लेनी है। अंडरस्टूड? मतलब सिंपल सी बात है, आपको पांच कैंडल्स के लिए ट्रेड लेनी है। तो मैं आपको अभी एग्जांपल के साथ दिखाता हूं। यहां पे अगर आप क्लोजिंग पे ट्रेड लेते हैं इस कैंडल की यहां पे, तो नेक्स्ट फाइव मिनट्स के लिए मार्केट अप ही था और डेफिनेटली आप विन भी करते। तो इस तरीके से यहाँ पे आप ट्रेड ले सकते हैं बाय कॉन्फर्मेशन के साथ। अब हम डिस्कस करने वाले हैं सेल कॉन्फर्मेशन के लिए कि सेल की कॉन्फर्मेशन आप कैसे ले सकते हैं। तो सेल कॉन्फर्मेशन के लिए सेम अपोजिट हम कह सकते हैं, जैसे आपने बाय कॉन्फर्मेशन लिया है सेम उसका अपोजिट सेल आप ले सकते हैं। जैसे कि आपको पता है एलिगेटर में बाय कॉन्फर्मेशन के लिए कैंडल की ओपनिंग एंड क्लोजिंग दोनों के दोनों एलिगेटर के ऊपर होना चाहिए था, लेकिन सेल कॉन्फर्मेशन के लिए ओपनिंग एंड क्लोजिंग जैसा कि आप यहां पे देख पा रहे हैं एग्जाम्पल के साथ नीचे होना चाहिए। एलिगेटर के अगर नीचे आपको ओपनिंग एंड क्लोजिंग मिलता है, सेम टाइम पे आपको हिस्टोग्राम मिलता है वो भी नीचे की तरफ, यानी कि ये एमएसीडी में जीरो लाइन के नीचे आपको ब्लू कलर की लाइन मिलती है छोटी सी। जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहां पे हमें ओपनिंग एंड क्लोजिंग तो एलिगेटर की मिल गई थी एलिगेटर के नीचे कैंडल की, लेकिन एमएसीडी के नीचे कोई भी कॉन्फर्मेशन नहीं मिला हिस्टोग्राम का। तो यहां पे अभी हम ट्रेड नहीं लेंगे। ट्रेड लेने के लिए तीनों कॉन्फर्मेशन का होना जरूरी है। नोट कर लीजिए इसको अंडरलाइन के साथ, ट्रेड लेने के लिए तीनों कॉन्फर्मेशन का होना जरूरी है। अब आरएसआई की बात करते हैं तो ये नीचे होनी चाहिए ब्लू कलर की लाइन इस व्हाइट कलर की लाइन का, यानी कि जो 50 लेवल है उसके नीचे होनी चाहिए ब्लू कलर की लाइन। जैसे ही हमें तीनों कॉन्फर्मेशन एक साथ मिलती है तो हम सेल कॉन्फर्मेशन के लिए ट्रेड लेंगे, क्योंकि यहां पे एक कॉन्फर्मेशन भी अगर आप छोड़ दोगे, अब आपको लगता है एलिगेटर आपके strategy के अकॉर्डिंगली नीचे है और एमएसीडी भी हिस्टोग्राम दे रहा है, लेकिन आरएसआई ट्रेंड लाइन नीचे नहीं है 50 के, तो आपको ट्रेड नहीं लेनी है। तीनों कॉन्फर्मेशन बहुत ज्यादा जरूरी है इस strategy के लिए। गाइज एक और इंपॉर्टेंट बात, यहाँ पे आपको कॉन्जिक्यूटिव ट्रेड्स यानी बैक टू बैक ट्रेड्स नहीं लेनी है। तो जैसे ही आपको सेल कॉन्फर्मेशन मिलती है एलिगेटर के नीचे, जैसे ही आपकी जो कैंडल है वो क्लोज और ओपन दोनों होती है, उसके बाद आपको नेक्स्ट ट्रेड तब तक नहीं लेनी है जब तक आपका कैंडल एलिगेटर को क्रॉस नहीं कर देता। ओके, सेम आपको अप कंफर्मेशन के लिए यानी कि बाय कंफर्मेशन के लिए करना है, जब तक आपकी जो कैंडल है एलिगेटर को क्रॉस करके वापस ऊपर नहीं आ जाती है आपको ट्रेड नहीं लेनी है। ये एक पॉइंट है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है और अगर आप इस चीज़ का ध्यान नहीं देते हैं तो strategy मुझे नहीं लगता किसी काम की रहेगी आपके लिए। तो ये जो पॉइंट है इसको कंसिडर जरूर करें। एंड ट्रस्ट मी, ये जो strategy है आपको ज़रूर यूज़ करनी चाहिए, क्योंकि फिलहाल के टाइम पे काफ़ी अच्छी चल रही है strategy और कॉन्फर्मेशन बहुत अच्छा है, टाइम ज़रूर लगेगा आपको कॉन्फर्मेशन लेने के लिए, लेकिन अगर आपको कॉन्फर्मेशन मिलेगा तो 80% चांसेस हैं आपके विनिंग के। 10 में से 8 ट्रेड ज़रूर जीतोगे। और रिजल्ट्स मैंने आपको दिखा दिए थे मेरे प्रीवियस ट्रेड्स के। अभी फ़िलहाल हमारे पास कोई ऐसा कॉन्फर्मेशन नहीं है किसी चार्ट पे कि मैं अभी लाइव ट्रेड आपको करके दिखाऊं, लेकिन आप ज़रूर ट्राई करना इस चीज़ को और बेनिफिट होते हैं तो कमेंट करके बताना, और ज़रा सी डिफिकल्ट लगी तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं टेलीग्राम पे और मेरे सोशल मीडिया पे मुझसे पूछ सकते हैं अगर आपके पास कोई भी क्वेरी हो, और आप कमेंट भी कर सकते हैं। जैसा कि आपको पता है सारे कमेंट्स मैं पढ़ता हूं और रिप्लाई भी करता हूं। सो गाइस, उम्मीद करता हूं वीडियो आपको पसंद जरूर आई होगी और एक्साइटिंग वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करो चैनल को एंड टेलीग्राम पे जरूर ज्वाइन हो जाना। चलिए मुलाकात करेंगे और एक्साइटिंग वीडियोस के साथ। Thank you so much for watching this video till the end.